नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी शुभचिंतक वीना शर्मा। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हम बात कर रहे हैं विवाह शादी के ऐसे उपायों की जो कि बहुत अचूक होते हैं, बहुत ही फलदायी होते हैं। चूँकि सभी बच्चे और बच्चियों के यानी कि लड़के लड़कियों के विवाह के कारक गुरु होते हैं, बृहस्पति होते हैं और बृहस्पति भगवान भगवान विष्णु का स्वरूप है। माता तुलसी के साथ जिनका संबंध है वही विष्णु भगवान, वही कृष्ण भगवान, वही विष्णु के स्वरूप हैं जो कि माता तुलसी लक्ष्मी के रूप में मनोकामना पूर्ण करती है बच्चे बच्चियों की विवाह शादी की। भगवान विष्णु भगवान गुरु के रूप में उनकी मनोकामना पूर्ण करते हैं। बहुत सारे उपाय बच्चे बच्चियां भी करते हैं, माता पिता भी करते हैं। लेकिन आज जो मैं मंत्र एक बताने वाली हूँ आपको, एक ऐसा मंत्र बताने वाली हूँ जिसका जाप करने से रंक से राजा भी बन सकता है इंसान। देखिए, होता क्या है कि इंसान मेहनत करता है, बहुत सालों से मेहनत कर रहा है, बहुत सालों से उपाय कर रहा है, फिर भी ना तो उसके उपाय का कोई फल मिल रहा है, ना ही उसकी मेहनत का फल मिल रहा है। लेकिन गलती कहाँ हो रही है ये पता नहीं चलता है कि कहाँ गलती हो रही है। तो आज तुलसी के पौधे की बात करेंगे हम, एक ऐसे उपाय की बात करेंगे कि मान लीजिए घर में तुलसी का पौधा है, फिर भी आपको लगता है कि तुलसी का पौधा घर में है, लेकिन फिर भी हमारी कोई मनोकामना पूर्ण नहीं हो रही है, कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है, फलदायी नहीं हो रहा है। ये माता पिता भी चिंतित हैं और बच्चे भी चिंतित हैं इससे। तो आज मैं जो बताऊंगी कि तुलसी माता जहाँ होती है वहाँ देवी देवताओं का वास होता है, देवी देवताओं की कृपा बरसती है वहाँ पर। लेकिन कलयुग का कुछ ऐसा ही प्रभाव है कि तुलसी माता होने के बावजूद भी घर में सुख शांति आने के होनी होनी चाहिए, लेकिन होती नहीं है। तुलसी माता के होने के बावजूद भी घर में कुछ भी फ़ायदा नहीं है, कुछ भी लाभदायक नहीं है। आप कितनी भी प्रार्थना करते हैं, विनती करते करते हैं, माता पिता करते हैं, बच्चे करते हैं अपनी समस्याओं को लेकर, लेकिन फिर भी प्रार्थना भगवान तक नहीं पहुंचती है। तो ऐसे में भगवान कृष्ण कहते हैं कि ऐसे समय में, कलयुग में, जबकि जिस समय में कोई भी उपाय फलदायी नहीं होता, ऐसे में ऐसा एक मंत्र है जिसको करने से हर हालत में मनोकामना पूर्ण होती है और मुझे उसकी मनोकामना इंसान की पूरी करनी ही पड़ती है जब वो इस मंत्र का जाप करता है। कलयुग में यही एक मंत्र सहारा होगा इंसान का, जिसके द्वारा व्यक्ति की कोई भी प्रार्थना सीधे मेरे तक पहुंचेगी और मैं उसकी मनोकामना पूर्ण करूंगा। तो तुलसी माता के साथ किस तरह से उपाय करना है, उपाय अलग टाइप का है। आप ये ना सोचें कि रोज़ जो बताती है वही, लेकिन थोड़ा सा अलग है तुलसी मंत्र को जपने का और उसका आपसी मंत्र का और तुलसी माता का कनेक्शन क्या है ये भी बता रही हूँ। देखिए, इस उपाय को माता पिता भी करें अगर चाहते हैं, कोई और समस्या है। देखिए, मैं ये नहीं कहती कि ज़रूरी माता पिता को बच्चों के विवाह की समस्या हो, घर में और भी बहुत सारी समस्याएं होती हैं, बच्चों के कैरियर की, जॉब की, घर में अर्निंग की, है ना, बहुत सारी लड़ाई झगड़े की, क्लेश की, अनबन की बहुत सारी समस्याएं होती हैं। तो भगवान कृष्ण के कहे अनुसार इस मंत्र का जाप करें आप। इस मंत्र का जाप करने से आपकी विनती प्रार्थना सीधे भगवान तक पहुंचेगी और ज़रूर सुनवाई होगी, सुनी जाएगी आपकी प्रार्थना और 24 घंटे के अंदर आपको चमत्कार दिखाई देता है इसका। तो क्या करें आप कि तुलसी जी की मंत्र जपने के लिए आपको तुलसी जी की माला की ज़रूरत होगी। तुलसी जी की माला, तुलसी जी खुद और तुलसी जी का मंत्र, तीनों का आपस में क्या कनेक्शन है, कितना कनेक्शन है, ये आप जब जब करेंगे तब आपको पता चलेगा। क्योंकि तुलसी की माला से मंत्र जप क्या हुआ, एक तुलसी जी और तुलसी की माला और तुलसी मंत्र तीनों मिलकर एक बहुत दिव्य ऊर्जा उत्पन्न करते हैं। इतनी ताकतवर और इतनी शक्तिशाली ऊर्जा उत्पन्न होती है कि भगवान को आपकी इच्छा पूरी करने के लिए खुद आना ही पड़ता है, विवश होना पड़ता है कि वो आपकी मनोकामना पूर्ण करें, आपके परिवार में खुशियाँ लेके आएँ। आप जो भी मनोकामना पूर्ण करना चाहते हैं वो पूरी करें। इसके लिए आपको करना क्या होगा कि आप बृहस्पतिवार को सुबह नहा धो लें, स्नान इत्यादि कर लें। वैसे देखिए, इस उपाय को शुक्रवार को भी किया जा सकता जा सकता है। माता तुलसी जो है वो शुक्र का प्रतीक है और भगवान विष्णु जो है वो बृहस्पति का प्रतीक है। तो आप या तो बृहस्पतिवार को करें या शुक्रवार को इसे शुरू कर लें। किसी भी मनोकामना पूर्ति के लिए सुबह स्नान करें, स्नान करके पूजा घर में थोड़ा गंगा जल छिड़के, गंगा जल छिड़कने के बाद उसे पवित्र कर लें और वहाँ विष्णु जी की पूजा करें। अब विष्णु जी की पूजा आपने कर ली बहुत अच्छे से, जैसे पीला तिलक करते हैं, हल्दी का तिलक करते हैं या पीले चंदन का तिलक करते हैं उनको, और बृहस्पति भगवान की कथा भी सुनी जाती है उस दिन, उनके मंत्रों का जप भी किया जाता है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, ओम विष्णुवे नमः, इस तरह का आप कर सकते हैं। उसके बाद आप जाएंगे तुलसी जी के पास, वहाँ पर एक दीपक जलाएंगे शुद्ध देसी घी का, और तुलसी जी के पास आप मंत्र का जाप करेंगे तुलसी जी की माला से ही।
तुलसी जी की माला हो, वो आपको देखना पड़ेगा कि तुलसी जी की माला कहाँ मिलती है। देखिए, अगर आपको भगवान तक अपनी सीधी विनती प्रार्थना भेजनी है, अपनी मनोकामना पूर्ण करनी है, तो कहीं ना कहीं से तुलसी जी की माला का जुगाड़ करिए। ये मैं बहुत सर्च करके शास्त्रीय बात बता रही हूँ आपको कि तुलसी जी की माला और तुलसी जी का मंत्र और तुलसी जी की पूजा, तीनों का आपसी कनेक्शन ऐसी ऊर्जा प्रदान करेगा कि आपको आपकी मनोकामना 24 घंटे के अंदर ही आपको चमत्कार दिखना शुरू हो जाएगा। आप इसको करें। आप क्या करें कि तुलसी माता को जल दें, दीपक जलाएं, उसके बाद से 108 बार मंत्र जाप करें और मंत्र का जाप 21 दिन करें। 21 दिन मंत्र का जाप आपको बीच में अगर बेटियों को, जैसे कि अगर कोई और करता है, जैसे कि पुरुष लोग करते हैं, लड़के करते हैं, तो उनको तो परेशानी नहीं आएगी, 21 दिन कर सकते हैं अपनी किसी भी मनोकामना पूर्ति के लिए, विवाह, शादी, नौकरी, जॉब, धन के लिए। लेकिन अगर आपको लड़कियां हैं या महिलाएं हैं तो वो 5 दिन बीच में छोड़ सकती हैं और आगे कंटिन्यू कर सकती हैं। 21 दिन इसको कर लें, जाप करें 108 बार रोज़ाना और अंत में भगवान के आगे अपनी प्रार्थना करें। मंत्र आपके सामने है, यही मंत्र जप करना है 108 बार और उनके आगे विनती प्रार्थना करें अपने विवाह को लेकर। अगर आपकी इच्छा है तो वो उनके आगे प्रार्थना करें और अगर धन को लेकर इच्छा है तो वो उनके आगे प्रार्थना करें। अगर आपके नौकरी को लेकर इच्छा है तो वो उनके आगे प्रार्थना करें। माता पिता प्रार्थना करें किसी प्रकार से, बच्चियां, लड़कियां, लड़के खुद प्रार्थना करें माँ तुलसी के आगे। प्रार्थना करने के बाद आप देखेंगे कि जो भी होगा, जैसी भी मनोकामना होगी आपकी, वो तुरंत पूरी होगी। परिवार में खुशियां आ जाएंगी। आपकी हर मनोकामना 24 घंटे के अंदर चमत्कार दिखेगा और 21 दिन पूरे होते होते आपकी ज़रूर मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। video आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। कमेंट बॉक्स में जय तुलसी माँ अवश्य लिखें। video देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।